Palworld, एक ऐसा Open World Pokemon like game जो कि Pokemon से better है इस गिम में हम Pulse को train कर सकते है, catch कर सकते है, battle कर सकते है वो भी Open World में and also Minecraft के तरह हम इसमें घर बना सकते है, चीजे craft कर सकते है अपना base बना सकते है अपने Pulse से अपने base में काम भी कर वा सकते है जो कि एक्षिल इस गीम को बहुत ज़ादा बेस्ट बनाती है तो आज में पाल वाल में हैंडे दे सर्वाइफ करने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो शुरुवात में हमें यह पर तीन पल देखने को मलता है यह से बाहर निकलने के बाद हमें अपने दुनिया देखने को मलता है जो कि काफी खूब सुरत है अब आफटरेट हमें आपने एक इगल स्टैचू देखने को मलता है जो कि एक fast travel point है तो मैं इसे unlock करता हूँ फिर में कुछ wood को यह से collect करता हूँ इसे के बाद में को यह से cute pulse देखने को मलता है जो कि काफी cute देखने को मलता है इस pink pulse के साथ battle करते है इधरा इधरा अब भागा पड़ा है पंच खाले अब शिंचान की वाल आ रहे क्या भाई भाग गया वह शिट भाई यह फिर मैं पापी पेट के लिए कुछ berries करता हूँ और अब अब भाई इतो हो इट की तो इट के लिए Minecraft के तरह में पेर में पंच मारना पड़ता है लाइक हात नहीं तूटते क्या भाई जिब आप टर रेट में आसे एक branch बनाता हूँ यह Minecraft के crafting table के तरह है because इसके अंदर हम pickaxe, eggs and यह सब चीज़ craft कर सकते है तो सबसे पहले मैं अपने लिए pickaxe craft करता हूँ और इसके बाद मैं आजए तो pulse को मारने because पापी पेट का सवाल यार इसके meat हमें खाना पड़ेगा तो फिर क्या था मैं इसको काफी रग कूटता हूँ and finding किसे कुछ attacks के बाद यह pulp खत्म हो जाता है and मुझे इसका meat and कुछ wool मिलता है and इससे मारने के बाद इसको बड़ा भाई मुझे attack कर देता है तो फिर क्या था मैं इसको भी धो देता हूँ and after it मैं कुछ stone को mining करी जाता है कि मुझे pultium fragment मिलता है and इससे बनता है pulse spear तो मैं यह आपर branch में आता हूँ but यह आपर pulse spear का option दिखता ही नहीं है and फिर मुझे बता चला कि हमें अपने tablet में जाकर चीज़े के recipe का unlock करना पड़ता है आप में काफी cold होता है तो मैं यहां से cam fire भी लगा लीता हूँ gold से बचने के लिए and also मैं इस पर blue की meat भी पगाता हूँ next में मुझे ऐसा पल दिखता है जो कि काफी जादा ही cool लग रहा था like इसकी hate बिलकुल dream beast जैसे लग रही है and इसका नाम भी कुछ dream जैसा था तो मैं इसको हिट करता हूँ and सोच तो मैं इसे फ़र्ष पर फर्ष परल की रूप में catch करता हूँ but यह तो भाई मेरे पर shadow wall करता था but इसका एक ही shadow wall मुझे मारने के लिए काफी था so मैं तो नंतिया से भागने के decide करता हूँ अपनी HP, stamina या फिर weight को increase कर सकता हूँ last battle में अपनी HP के बड़े से अपनी लंका लग गया थी तो मैं या से HP को enhance करता हूँ and फिर बताने चलते चलते मुझे दो Ulus की battle देखना हूँ like एक दूसर के क्यों मार रहा भाई पता ही नहीं एक दूसर के मार रहा but जो विए मैंने इक बाटल में फादा उठाया and मैंने एक को तो केश दिया बहुत गंदा वाला and फिर दूसरे वाला के से मार भी देता है like देखो एक दूसर के मार रहा तो मैंने इक के battle देख दाया but पीच में मुझे एक बड़ा सा महमत दिखिया and यह कितना strong है भाई लेवल 35 का यह and लिटरली भाई क्या ही powerful है तो इसे तो मैं cache नहीं कर सकता मुझे जलते लिए चिकन दिखा and लिटरली यह काफी cute लग रहा था तो मैं सोचा इसे पहले cache करते है but still अपना पहला बहुत ही हो गया but फिर में पता चला कि इसे हमें थोड़ा डाउन करना पड़ेगा तो पुलकुल मैं Pokemon की तरह से डाउन करता हूँ and फिर इसका 100% cache delete था तो मैं तुरंती फुल्स्वेर फेक के इसे capture कर लिया तो हर चीज के लिए पर wooden stone grind करना पड़ता है तो मैं इस पार्ट को वीडियो से delete कर दूँगा ताकि तुम लोगों को boring ना लगे after grinding too much मैंने एक bow and काफी तरी arrows को craft कर लिया था day 4 हो चुका है and अब मैं तयार अपने bowing arrow के साथ इस dream base को capture करने के लिए अपने चोड़ी सी base बनाने के सोची जापर मने अपना एक bet बनाया रात को सब्सक्राइब ना रात को सब्सक्राइब तो मैंने इसको कुछ damage दी but still इसके attack मेरे पर गिरिट रहते है and फिर मैंने इसको लोग करके यारा से pulse पीर फेका but इसका poison effect मेरे पर था अपने चोड़ी सी base बनाने के सोची जापर मने अपना एक bet बनाया रात को सोने के लिए and also मैंने कुछ सामान को लखने के लिए अपने dream beast को काम दी जाए ता chest बनाने का and also Minecraft के तरह हमें इसमें unlimited सामान को carry नहीं कर सकते तो हमें या से सामान रखने के लिए a chest बनाना पड़ा जापर हम अपने चीजों को लख सके और अपने weight घटा सके and फिर मैं अपने dream beast को काम दी रहे था एक pelvis बनाने का जिसे कि हमारे waste decide होगे and इससे मैं अपने pokemon को heal कर सकता हूँ तो मैंने या पर एक pokemon को heal करने रख दिया एक सगंद तेरे साथ के होगा भाई अबे तो मर गये glitch है अब इस पर damage भी ने रशाय से game के glitch है यार मैं ते फिर मैं अपने dream beast को 108 arrow craft करने दे दिया था जो कि बहुत बड़ी amount है and after it मैं आज तो 5 दिगे से कुछ pulse के शिकार करने तो काफी दीर घूमने के बाद हमें तो कोई pearl अच्छा दिखा नहीं था बट चलिया आपर ulu देख रहे तो मैंने रिसाइड के कि मैं को catch करूंगा उनको तो आपर damage दी and 5 दिगे से मैंने इसको capture कर लिया with using my pulse spear but एक second भाई पर देखना चाहते हो तो उस चाल को जागे subscribe कर लेना link in description by the way कुछ time तक हमासा फर चलता रहा and आंके मुझे खिरन दिखा जोगी गास खा रहा था and इस कितना cool दिख रहा है तो मैं तुरान तो इसके पास चला गया से करने के लिए and इसे एक हिट दिख के वाद में को पचाहते है कि यह बहुत जोड़ा पावफुल है and यह मेरे पाल्स पर टाक करता है जो कि काफी जोड़ा शास था and after that मैं से काफी डामाज जीता हूं यह मेरे को one shot कर देता है lol life भाई इसका मतलब पाल्स का एक ही शाट मेरे को मार सकता है तो मुझे इस इसमें काफी दर ध्यान देना पड़ेगा but still मैं इसे काफी दर डामाज जीता हूं and after that यह बंदा फिर मेरे को कर देता है one shot hardcore mode खेलना बहुत जोड़ा हाड है because मैं एक छोटा सा मिस्टेक में मार सकता है तो इसे लाखो करोड़े बार मरने के बाद मैं सीख गया तक इस कैटाक को कैसा डौच करना है and अब तो लिटरली दो बंदे में पैटाय कर देते but मैं दोनों कैटाक को एक सार डौच कर जा था जोड़ा चमक रहा था and यह काफी बढ़ा भी था तो मैं इसे कैट करने के ट्राई कर रहा था but यह आये नहीं नहीं and look at this यह कितना था बढ़ा है normal chickens यह भाई सिर्फ दस कुना बढ़ा है तो मैंने रिसाइड कर लिए कि मैं इसे कैट करूंगा but मैं ड्रीम बीच ने पता नहीं कि वो अपने शैडव वॉल से इसका काम तमाम कर दिया chickens के मरचानी की बाद में यह पर हिरन को भी डूणने आ है but वो पता नहीं यह से जा चुके थे तो मैं काफी जाता आगी जाता हूँ and फिर यहाँ पर मेरेको एक फॉक्स मुलता है जो कि फायर फॉक्स ता हूँ जो कि मेरेको देख की भाग राता like इतना खौफ़े क्या मैं यह तेंगल में but still मैं इसे थोड़ा बहुत तो भाई डामज देता हूँ जो कि एक फ्लाइंग पहला है and मुझे चाहिए भाई लिटरली चाहिए तो मैं इसे काफ वी जोड़ा डामज देता हूँ and still मुझे नहीं पता थे कि इसके पास बहुत पाफुल अटेक like यह वाई मेरे भी क्यों डामज देता मेरा पल बहाँ पर है एक फ्लाइंग पल को कैच तो इन सबके बात में काफ देता खुश हो गया था तो मैं अपने टूटेफटे घर पर आके सू जाता हूँ and फिर नेक्स जे मैंने एक न्यू चीज अनलॉक कर लिए जिसका नामने Glider तो मैं तुरन तो इस चीज को क्राफ करता हूँ and फाइड ही किसे मैं बन चुका वेंड का बाचा तो मैं यहां से मस्तिके से Glider के अब निकल पर तूट और पल्स को कैच करने मैं फिर मैं अपने वेस में वापस आगा तो कुछ चीज लेने बड़ जाने के टाइप मचे यह बनता दिख्या like कि यह कौन है and literally यह मनना चीजों को सील करता है and buy भी करता है बाट इसके चीजे को जाद ही भेंगेते इन में पास पैसे भी नहीं थे तो मैंने इसको जान ही दिया और फोकस किया अपने पल्स केचिंग में तो यहां मैंने सेम पल्स को कैच कर लेता दो बार because मुझे लग रहा था कि सेम बाल को कैच करके शाइसे मैं अपने काम करवा सकता हूँ and ऐसे यह तिंज भी चाहता है and next gen से उबह उटके मैं सेम काम करने वापस न लग जाता हूँ पल्स को कैच करना मैं ऐसे टाइब की गेम को फर्स टाइम खेल रहा हूँ तो मुझे पता ही चला कि कब 20 days बीट गए and फिर मुझे जरूरत फील हूई एक वेस्ट की तो मैंने काफी से यह आपर रूट काटी and मैं लग गया मैं अपना खुद का घर बनाने तो काफी टाइम लगा but still मैं काफी नूब हूँ but जैसे-जैसे करके मैंने यहां से अपने घर को बना लिया था and yeah यह काफी दर अच्छा दिख रहा है अंदर से भी and बाहर से भी अच्छा ही दिख रहा है and इसके लिए मुझे कुछ green lights की जोड़त पड़ीगी जो कि all over map में मिलती है by the way progress तो दिखे रहा है भाई हमने काफी सारी pulse को catch भी कर लिया and अपने एक waste बना लिया जो कि काफी अच्छी बात है and फिर यहां सिर्फ मेरे pulse चीज़े color करके के में तो मैंने को यह आपने एक chest भी दे दिया and उसे के साथ मेरे पास pulse से खतम हो गया तो मैंने काफ से palladium fragment को color की and उसे बना दिया कुछ pulse pair जो की literally मेरा यह dream beast था के काम कर रहा था and अपने घर को light up करने के लिए चाल लगाई जिसके बाद इनफ grinding हो चुकी थी तो मैंने कल पर आप उसे pulse को catch करने चापर मैंने कुछ new pulse को catch कर जैसे कि ev के तरह दिख रहा था तो मैंने इसको catch करने कि try to key but still यह मारा गया पता नहीं क्यो रात को गुमते गुमते मुझे यह आप पर एक अलग तेके कपाल दिखा जोके एक penguin था and कुछ ice hero fake रहा था तो मैंने तुरंते इसे भी capture कर लिया अपने pulse fire को fake and रात में उल्लू ना हो ऐसा तो हो इनी सकता देखो मुझे रात का उल्लू मिल गया and पता नहीं एक पल मेरे को देखे भागने लग गया तो मैंने बोला कैसे बाग सकता है तो मैं इसके पीछे जागे इसको मारता हूँ and literally काफी यह कूल लिख राता like कितना मस्त है तो मैं इसे कुछ jammas देता हूँ अपने nightwing के साथ and after that finding किसे मैं इसे करन लेता हूँ capture and इन सब के बाद literally हमने अपने सफ़र को बहुत आगे बड़ा है हमने बहुत से पल्स से बैटल की बहुत को काज किने के भी ट्राइक but still तो मैं तो मैं तो बताइए मेरे गेम हाड कोर मोड़ पर चाहपर एक चोटी से भी गलती मुझे मरवा सकती है तो मैं आपके काफी तैम तक बैटल की काफी पल्स को catch किने के ट्राइ की but still बहुत से पल्स पर फेकने के बाद भी इस पल्ल न मुझे one shot कर दिया काफी लब में सबर के बाद भी अपने वेस आ गया था चार लेवल होने के साथ मेरे वेस में चार पल्स घूम सकते है लिटरली देखो कितना और चीटी किसे ये काम कर रहा एक पर्था तो रहा दूसरा लीग के चारा उसे अंदर रखने लाइक क्या ही बात है मैंजे फिर में पर चला कि आपर कफसे मैंट्रियल को टोड़े है और हमाई चेस्ट का फिकर में तो यासे में काफ़ जारे निव चेस्ट को लगा देता हूं उसी के साथ मैंने अपने पल्स के सोने के लिए कफसे बैड यासे उन्हें दे दिया था था कि रात को सो सके कितनी जादा ही क्यूट लगते है I love them all और फिर नेक्स रिवा याँ पर कुछ चिकन ने मेरे वेस्ट में हमला कर दिया था बट फिर इनका चिकन बिल्यानी बनाने तुरंती मेरे सारे पल्स आ जाते है क्या ही हमला करे लेक्ट दो चिकन से भाई कि अपने पल्स के रिपर राइड जो गेर होते वो बनाने में मतलब मैं अपने फ्लाइंग पल्स के रिपर राइड कर सकता हूँ अगर मैंने इसे बना लिया तो फिर क्याता मैंने तुरंती इस तीज को बना लिया यह बहुत जल्दी बन भी गया अफ्टेट मैं देखा कि मेरी लावल काफी कम है इसे खाथिर में अपने फ्लाइंग पल की शैडल को बना नी सकता उस पर चलने के लिए अब मेरे आखों में आग उतर आई था कि मैं जल्दी जल्दी चाहूं अपनी लावल को स्पीड से बढ़ाऊं तो मैं निकल के वाइल स्पायर को कैच करने जो भी पल्स में पर देमें को भी दुबारा से कैच करने लगा ताकि मेरी लावल जल्दी से बढ़े एंड उसी इस बार मुझे इसको कैच करना ही था बाट मेरे पोकेमोन को जाद ही लावल अप हो गये थे तो फिर क्या था मेरे नाइट फिंग एक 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 के साथ साथ इस हिरन को मार डालता है क्या है बाई तो हम अपने सब्से बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गे थे एंड फिर मुझ काफी ज़्यादा ध्यान में रखना पड़ेगा तो मैं इसके एरो फिर करता हूं और खुद के डिफेंस के लिए मैं पीछे चुपता जाता हूं एंड इसके मेरे को वन हिट करनी भालाता कि मैं बच्चातों जैसे थे एंड आफ्ट में डिसाइड के तक मैं मतलब पत्थर के पीछे से रखे मारेगा उसके काफी सरी अटाइक को डॉच करनी की बाद मैं काफी से बच्चाता जाता हूं एंड नाइट विंगे से लो भी कर देता है और अब टाइम आफ्ट करनी का तो मैं तुरेंट अपने पल्ट को फेकता हूं और पता नहीं यार भगवान मेरे स आपके क्या चीज था कि एक ही बाहर में यह पल आजाता है लाइक कैसे भाई कैसे यह क्या लग है बज़ेंगे से कैसके किने की बाद मुझे आसे एक एंशन टेक्नोलोजी पॉइंट बलता है इसका यूस मुझे अभी तक नहीं पता बॉस को कैसके किने के बाद हमारी कुछ टाइप का लग रहा है लाइक इसके पर फ्लेम्स जोने कितने जाद ही अच्छे दिखे रहे है तो मिझे इसके बाद कुछ डामज की एंड इसके अटाइक से भशता आ गया और काफी जाद ही अच्छी थी तो मैं इन मैंटिस में से एक को कैस्ट कर लूँगा तो मैं मैं बाइड आके से मार देता लाइक कितना खतना के चीज बीच मुझे यहां से काफी सारी एक बे मल रही थी और मुझे बतानी इनका यूसा भी क्या है बट मने इनको कलेक कर लिया और फिर बहुत ज्यादा दूर तक हमाई सफ़र आगे बढ़ती गई और काफी दूर जान से दिखिया एक रिलम दिखिया एक रिलम और इन्वेंसिवल बट मुझे पता नहीं था कि यह चीज है क्यार मैं इसके अंदर निकल परा एंड इसके अंदर में एक बॉस देखनों मिली जो की लावल 23 की थी मैं इसके साथ बैटल तो शुरू की बट मैं भूल कहते कि यह को अपने पल को दे दिया एंड मैं निकल परा हंटिंग करने बस चिल इन दोनों को क्या हुआ है यार एक तो मारा पड़ा है लगिन दूसरे के साथ क्या हुआ है बचा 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 चलदा रहा है क्या भाई तो तो तीरी लाइफ तो मोई मोई हो गई अब भी मेरा में फोकस पल्स को मार के उनके सिक्रेट मेट्रियल को कलेक करें तो मैं बहुत से पल्स को मारता गया और उसी बीच मुझे यहां से एक लामा दिख गई निटली मुझे को पहले भी काफ़े मा मिली थी बट हर बार यह मर गयी थी तो मैंने इस पर इसको सफ़फ़वी कैच कर लिया थ से उसके बाद मुझे एक टावर दिखा तो मैं इसके पर रश कर दिया तुरंती एंड गीस टावर के अंदर मुझे पता नहीं क्या चीज़ है पर यहाँ पर दिखाता कोई बॉस है जो कि 10 मिनेट के बैटल था तो तुरंती मैं इस बैटल के एक्री कर देता हूं एंड फिर म सब्सक्राइब करता हूं और मुझे को सब्सक्राइब करता हूं तो उसके बाद मैं और आके बढ़ता हूं जा पर मुझे को सीक्रेस्ट एक भी मिलता है यह हमारी जर्नी और आगे बढ़ता है इस बार मुझे बहुत जादा दूर भाग गया था बट श्किल में इसे एक एरो मार देता हूं फिर यह मेरे पास आता है इसे कुछ जामज करने के बाद ही तुरंती मैं इसे क्याफ्चिर कर लिए तो पुल्स पेर में लुकली इस ब अच्छा है जो कि मझे बैटल में काफी हल्प करने वाला है और ग्रांडिंग यहीं नहीं रुकी हमें अपने खाने के प्रब्लम सॉल्फ करने के लिए बैर बेर प्ल्स के एरिया बना इधी जिसमेरा एक पाल बैरी प्लांट कर रहा था और दूस्रे वाला ही लाई मेरे को लगती तोर के लिए जो कि बहुत अच्छी बात है और में श्रॉंगर बनने के लिए हमें और श्रॉंगर पाल्स को कैस करना पड़ेगा तो मैं नाइट विंग के पीट में बैट के बहुत जोंगर घूमने लगा बट चिल मुझे कोई और श्रॉंगर दिखा नहीं था कर सकते हूं ना इवान वार्ट कर सकता हूं अधि पॉरा इसफेल दुन के लिए को एक तरव बना ली जिसके सार में था जाकर सकता हूं और देख रहां एक नोगा तो नगा बिंग एख और फिर जानें ठीड़ के लिए और लिए फिल लांति ऐस कैसे कर सकता हूं आग तो एंशे टेकर जी पॉइंट से मैं यहाप से साइड में जो परपल बार रहना इसके चीज़े को उनलॉक करता हूँ तो मैंने यहाँ से एक इंक्लूबेटर को उनलॉक कर लिया था जिसके बाद मैं इसे तुन ते प्लेस कर देता हूँ पर बार के लिए बने अपने स्ट्राइब को बेश दिया अन इसका इसका सफाया भी कर रहे थे तो मैं नाइट विंग तो इसको बैटल लेता है और फिर में पीछे तक इसको डामज देता हूँ यह बैटल काफी जी तक चलती है रही है और अग्यान देले कर देला था हूँ आपल पतल मेरे पर बीकाट करता है बट मैं इसके एक को डॉच कर लेता हूँ आज आप्र डेट यह बैटल पहुत लम्मी जी तक चलती है और पहुत जोड़ा पाफुल पल था तो इसके पर काफी लंबी तरी तक हमें बाटल करने पड़ती है but end of day time हम जीच जाते इस बार and हमें आपर मिल जाता है path ancient technology point जो कि बहुत अच्छी बात है and फिर मैं घर पर आके और एक shadow को craft करता हूँ जो कि था flame tower yeah finding किसे में this fox flame tower कर सकता हूँ तो यह तो होगी awesome बार next question दो तक हमारा pulse catching चालू रहता है and फिर में इसको फिटा चला एक new चीज़ के बार में जो कि था shield and yeah यह एक ऐसी चीज़ जो game की starting में मेरे को मिल जाते है but knowledge ना होने के खादिर में इसे बना ही नहीं पाया and इसी के आते में को defense मिलेगी battle में and कुछ pulse के attack को भी रोक सकता है तो फाइंटी किसे में इसको बना लिया जिसके बाद मैं अपने waste को अप्रेट रेन अलग चाहता हूँ जाबर में एक mine बनाता हूँ जाह से मेरे pulse unlimited पत्थर को mine कर सेके still upgrade going on मैं यहाँ से और एक चीज को मनाता हूँ जिससे की unlimited would भी मेरे को मिल सके and देग रहा हिरन कैसे सर मार रहे and literally off screen में इस बने ने मेरी बहुत ज़्यादा मदद की थी starting से ही तो मैंने इसका नाम रखा था Buffy and अब ही तक यह मेरा best friend बन चुका है करता हूँ and after it कुछ और पल्स भी थे आपर जैसे की मैंने इस जेर को catch किया तो अब मेरे पास shield आ चुके तो मैं वापस आ गया था उसी बिली से battle करने and literally shield नीचे जो तुम ब्लू आले लाइन लाइन देख रहे वह मेरे shield प्रोडेक्शन है shield मुझे इसके attack से बचा लेता है but shield को charge on में फ़्या टाइम लगता है तो मैं इसके next attack से फिट जाता हूँ लिटे लिए वो चीज काफी ज्यादा powerful थी तो फिर मैंने decide कि मैं कुछ दूसरे pulse को catch करूँगा and फिर मुझे यावस से और एक पल मिल गया था जो कि अपने सट पर आग लेकर जा रहा था लाइक कि कुछ हिरन की तरह है तो फिर क्याता है मैं इसे catch कर लेता हूँ मैं इसे catch कर लेता हूँ तो मैंने decide करते कि अपने कुछ नया boss को ढूंडूँगा जिनको मैं catch कर सकूँ बट शेल उसे बग साइट से मुझे कुछ दुआ उटता हूँ तो मैं दुआ को फोल करके निकल गया बहाँ पर और मुझे आपर एक इनमी का वेज दिखा पता नहीं क्यों ने एक पोक्यमान को भी यापर क्या आद करके रखा है आपना फ्लेंजर करें इनको चलाने तो फिर क्या था अपना फ्लेंजर गोस्वान आद इनके आपर फ्लेंजर की बारिश पर जाती है कि कफ़े टैक से बाद लिटरली यह लो कितनी स्पीड ली मड़े लाइक में एक तो इनको डामेज इनको बहुचता यह लोटे प्लेंजर का भाई यह किंग है तो फिर का था मैं इसका बाटल चुरू की यह लिटरली काफ़ी जाद ही stronger था यह मेरे फोकेओन का फोलो ना करके लिटरली यह मेरे इसके बाटल ले रहा था लिक मेरे पर अटाक कर रहा है यह लिए प्ल्स पेर के अंदर आई गिया एक ही बार में तो उसके बाट में अपने वेस्ट में वापस आया इस किंग को अपने वेस्ट में काम में लगा दिया हाँ भाई था तु पहला किंग बट तुझे मेरे वेस्ट पर काम करना होगा लिटरली यह मंदा अपने काम पे निकल भी गया तुरंती उसी बीच में अपने नॉर्मल काम को कर रहा था वेस्ट को अप्ट्रेट, चीजे कलेक्टिंग, फार्मिंग करना बट पता नहीं उसी बीच में को बता जबादा कि यह ग्लिच होगा मेरे साथ पहना को राइडर क्या है बाई हाथ मटा गया लॉल ग्लिचेस तो होते ही रहेंगे पर हम आप तो समफर पर आगे बढ़ते गया यहाँ पर मुझे एक राइचु जेसा पोकर रहा था लाइक कि इसके टेल देका बिलकुल राइचु जैसे ही है और आगे गुमते मेरे को देखने को बलता है कि एक पोकर राउलेट की तरह मारता है तीर बिलकुल राउलेट की तरह ही रिखता है जो कि लड़ रहा था कुछ इनेमी के बंदों से तो मैं तो भाइ इसके मदद ने करने हाला मैं डिसाट के कि इसी बाटल के बीच यह लोग इसे लो कर देंगे मैं से कैस कर लूंगा और मैंने बदा ले तक इसके साथ काफी इजी था तो मैंने काफी देर तक इसको उपर कैश करने की जाए कि लाइक के होई नहीं राता और आप्रेट में इसके पर पर फेका एंड लुकली वन परसें चांस था बाट जैसे तरसे यह बंदा इस बार कैश आ गया और आम लुकी तो मैं यह से 20 फिनिकल गया और जाने के टाइम पर मुझे मुझे माई टेगल मिल गया जिसका नाम है ग्लाइडर पर एंड लिट्र जो गेने लिट्र जीनरी बॉस को कैशिकर ने मुझे इतना टाइम ने लगा लाग इतके पर मैंने कितने पर वेकार मुझे पता ही चला वाई कितना देल लगा बट एंड आप दूर में मुझे बॉस दिखा तो के लेवल थरी का था बाट है बाट इसके साइड में और एक बाट कर सकते तो मैं तुरेंदे निकल किया उस बॉस के लिए और बहुत दूर जानी बाट फाइंगी से वह मुझे दिख पी किया और लिट्र यह कुछ जादा ही बढ़ा था लेकि नॉमने वाले से कुछ जादा ही बढ़ा है तो भाई देखो इसके मैं इसके पर रश कर सकते बाट कर दिया इसके रेंज में आनी के साथ साथ बाटल चुरू कर दी इस बैटल में एक दिक्कत ती कि मैं अपने एरोस ना बूल गया तो मेरे पास काफी मेरे और होस ते मतलब लिमिटेड एरोस के साथ मुझे इससे बैटल करना पड़ेगा और बॉस के साथ बाट यहां पर अब हमारी बैटल वापते शुरू हो गी थी और जो भी हो इस पार हमने इसे काफी लोग किया और इस बार में इसके अटक से बजब बजब कर लिए एक लग भी गया अन्लकली इसके अंदर ये बंदा नहीं आया क्या हिए हो सकता है यहांने करनी के लिए मुठ बजब बहुत होच वास तो चुका है हैं बर जो भी हो मैंने इस बड़े से जाइंट बॉस को हमारे वेस्ट में काम लगा दिया था जो कि काफी अच्छी बात है मतलब पहुत अच्छी से ग्रोंगे अक्रिकर कुछ दिन तक मैंने इने पास को करता रहा है उसके साथ में काफी डिफ्रेंट इनेमिस वेस्ट मिले जहांपर मैंने कावचाए निए आई पोकेमान को बचाया न उसके साथ में एक वूल पाक मिल गया था जहा पर दो फॉल पर होगे तो एक मड़ गया था अब दूसरे का मैं कैस करने में सक्सेसरों हो गया जोगी अगछी काफी नाग दिख़ए तो इसको हमने काफी जारड कि हमने बहुत गंड़ी किसे कूटा एं लिटरी में पर से बहुत जादा मेरी हल्प की एंड इसे के साथ हमें निव बहुत सारे पल्स मिल गए थे एंड यह वाला लिटरली कितना जादा अच्छा लग रहा है लाइक आई लव इस पर लिक्टरली और यहां पर कोल्ड ने मु भॉस भी है तो इस बहुत बहुत बनता ही है तो इस बाइच क्छा लग रहा है तो अब बोकेवन को बहां डब सुरूर कर दी बाज में यह कुछ जादी खतरनाग रहा था था इए मिने पर मेरे रही है क्या लिटा यह दिकते हैं और द्रागव बीद कर सकता जो कि बहुत तो फिर आथा हमने बहुत लंबी बैटल लेसे और बहुत लंबी बैटल करें तो कर तो रान, पाइज हमने काफी दाद अब बछल ले लीए बहुत लंबी हमारी बैटल चली और हमने इसको काफी दा लो इकार कर गया तो मैं इसे क Κाश कर रहा था और यॉसके चैशिच जिस यह बन्दा आ गया लिए जिद्धी ड्राइगन को हमने कैच कर लिया बट चिल जो भी यह वाला स्ट्राइच उ मुझे बहुत जादा इपिक लगा तो आगे मैं अपने डेस्टिन को बढ़ता रहा लाइक वह सीक्रेट्री बाइट बहुत दूर जानिक बाद मुझे पता चल करने के लिए रख देता हूं कि अपने वेस्ट में रिलीस करने के लिए रख देता हूं यह इतना बड़ा साइद में था ना मेरे वेस्ट में लिटरली रिखो आग से जल रहा है कितना बड़ा है मतलब एक पंक हिलाके में घर तोर देगा यह बट चिल अभी सीरे वाला पल मेरा फेवरेट पल में से एक हैं लिटरली बहुत जो जाइन्ट है कुछ दिर बाद में इसे काम दिया तो लिटरली यह कैसे हत्तोरा लेकर काम कर रहा है और जो लोग सब्सक्राइब ने करेंगे ना मैं इसको तुमारे फीचर चोड़ दू का वह भी हत्तोरा लेकर सब्सक्राइब करते हैं और लोग काम करते हैं हम लोग मजे से देखते रहता है और एक भी तक थोड़ा ही इंक्यूबेट वह है कितना टाइम लगता है इसमें बैट चो भी हो जापर हमारे वेस का काम तो भाई काफी चीज़ चल जा रहा था वैसे मैंने एक सिंपल पाल को काफी किया था यह यह दाइन सॉर किया यह मुझे चाहिए था स्टार्टिंग से बट इसने बट चाहिए बट बॉस्सको ठूने बट यह वाला वस्ना भाई बाकी सबसे पहुत जादा पाफल है बिकॉस मैं से फाइट करने तभी तुम देख लोगे जब नहीं इसे बैटल स्टार्ट किना भाई मैंने इसके बड़ दो एरो फेके एंड उसके बाद ही यह लिटरली खतरनाक तरीकिसे अपनी आपको को साहिं किने लग किया और यह खूद खूद के हमला करता है यह कूद के ऊपर से आता है और हमला करता है क्योंकि बहुत ज्यादा चीज है तो हमने इसके बाद जैसे तरह से हमने इसको लो कर दिया है और आफर डेट है किसे मैंने इसको एक ही पाल स्वेयर में कैच कर लिया बाद मने इसके बाद शुरू कर दी स्टार्टिंग से मैंने को दिख रहा था तो मुझी यह चाहिए था अपने एक तो मैंने अपने पल को भीज देसे बादल के लिए अन लिट्री मैं आती तबाई मचा रहा था लाइक भाई इसकी बाद चार्टियू इससे अन्ड्रेग इसके बीट से निपटार आला और खुद भी निपट गया उसके वेंट अटेक से राइक बाद यह दोनों बैट जो भी हो काफी दुख़वरा सीन हो गया बट यह मंना ना मैंने के बाद इतना लोक ऐसे मतलो मई तु मरनने के बाद हलका हो गया क्या हो गया तिर साथ मैं त बाद बार इसने मुझे करना माला था इस बार मैं इसके साथ बैटल में बैक आगा अफर डैट काफी ट्राइज के बाद फाइज इक से मुझे इसे भी कैप्चर कर लिया फिर आगे काफी यह तक उड़ने के बाद मुझे आपड एक इनमीर की वीज दिखा ही दी बट इन्हो पड़ गया था बड़ यहां से काफी साथ वाइल पोक्यों थे तो मैंने इनमें से एक को पकल लिया था एक्षिली में आफ्ट इन लोगों से बहुत लंबी बैटल हमाई चलती थे सब लोग भाई हम पर ही टूट पर रहे थे तो मैं नाइट उसको समाला मैं आट इसको समा है जाबर में एक पल्स पेर टेवल बनाया था जहांसे मैं बहुत से तरीके के पल्स प्यार को क्राफ्ट कर सकता हूं और अफकोस इनके लिए मुझे उनको पहला नॉक करना पड़ेगा और फिर नेक्स पुस्ट्राम तक मैं आगे अगे अपने वेस्ट मैं लिटरली ये व क्या दोगती है इसको निब्टाने की बट चिल मैं अपने वेस्ट से काफी तक दूर था तो मेरा यहां से एक भी हो चुका था तो अब वाइं टेक्से टाइम आज चुका है इसे हैज करने का लिटरली से कुछ सारी खटरनाक पल निकला था आज इसको देखने के काफी तर बाइदी वे हार्ट कोर मोड होने के बावजूद भी मैंने अपने आपको बहुत अब बहुत मुस्किल होता है हार्ट कोर मोड पर एसकी गेंड करना तो जैसे तेसे मैं यह आप लेवल 26 हो किया और जिसके बाद में कुछ और बहुत बहुत होती रहेंगे कुछ देर बाद बाद में असके बाद में काफ देर के बाद म Pode क्म Chapter लिया जिसके बाद में सबसके लिया नगया एक तो मेस वोगा दूसरा वाला मैं फेका बट उसके अटैक ने मुझे आके हिट कर दिया और डॉज कंदी के बाद भी में मर गया बट जिल मेरे मरने के बाव जुबी वह बास कैप्चर हो गई सब्सक्राइब काफी दूर जाना पर उसके लिए रात तक मैं उसके पास बहुत किया बट कहाँ पर दो कुछ और बॉसस उद रहे थे लिए कि यह दो पल्स क्या चीज है बाई कितने ज्यादा कूल लग रहा है कि तुम्हें दिखाईने दे रहा होगा तो मैं यहां पर कुछ एफेक्ट बेफेक्ट डाल देता हो इसके खाथे तुम्हें इस पल्स को देख पाऊगे तो देखो भाई कितना ज्यादा एक खतरनाक पल्स देख रहे हैं बट भाई यहां पर पास में ब्वास भी ख़रा हुआ था जोकि लिटरली में पर टाक कर रहा है और अब बहुत ज इसको मार रहा है बता मुझे बट जो भी मुझे इस वाले पल्स को पहले कैस करना पड़ेगा यहां अब भाई बिल्कुल वन वन का बैटल था बॉस के हमारी बट अब इस बॉस का टार्गेट से मेह केला हूँ तो फिर क्या था इसने मेरे घतरनाक अटक मारी एंड चिल मार दिया था तो मैंने अपने पल्स को रिवाइब होने के लिए रख दिया और में यहां फाग घूमने लगा और कुछ दिर खूमने का फाइन किसी मुझे मिल किया ब्लैक मार्केटर अब यह बनना लिटरली पल्स को खरीटता है एंड कुछ खतरनाक लिजीनरी पल्स को से बापस से लिए तो मैं बापस से बास के और निकल परा एंड इस बार में बिलकुल तयार हूं इस खतरनाक बॉस को हुजडरा निकल लिए के लिए बीकस में पूरे प्रपरेशन के साथ आयो तो स्टार्टिंग में यहां पर बैटा हुगा था था अब अब जारत दिर खु क्यों पर आ है बर जो बहुत नंबर देर तक चली है हमारी अवारी पाइट होते हो तो लिटरली भाई यह बन्नला में, वाणने के ट्राइब कर जाता है जारता है इसका जाहन सब्सक्राइब करने के बद्चे के बढ़े हूं गया है बट जो भी हुए बैटल श्याम तक चलती जाती है और जिससे से मैं इसको लो करें दाँ आफ्र एट मैं अपने मेगा पल्स फियर फेक तो इसके उपर और मुझे नहीं लगाते कि एक हो जाएगा बाट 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 आम स्टिल लखी यह लिटरली एक ही पल्स फियर में करें सब्सक्राइब भी तक इसकि उटाए बना हो श्रुए यह बर्ट वाट बना डिया बना दिया बैदे में व्यख वीडियो गेम कहसे लिए को पर और वीडियो एकनगन चाहते हो तो कमेंट बोक्सर जड़ूर से लिख देना था एट एट इसके पार्ट टू बहुत make sure to subscribe to channel so let's bye guys we'll see you again in next video